हेलो एव्रिवन, मैं से दॉक्टर जीतेंद्र यादोव, आज हम लोग मिले हैं बाइलोजी के सेशन के लिए, बचो आज मैं आपको बाइलोजी के बारे में थूड़ी से इंफरमेशन दूँगा, कि लाइक किस तरह से 11th and 12th में आपको बाइलोग पढ़ना है, उसके अलाव हम दील भी करेंगे, और it is a kind of a demo, आप इसको as a demo ले लिजिए और चीजों को समझने की कोशिश करो, obviously offline जो हम लोग classroom में पढ़ते हैं, उस तरह का environment तो by technology से उतना तो नहीं कर सकते हैं, but still I am trying my best कि आपको best से best दूँ यहाँ पढ़ता कि आप चीजों को समझ सको कि how we will go for the next two years, ठीक है बच्चो, पहले बात करते हैं, biology की syllabus है, as far as 11th and 12th is concerned, यह need की बात करूँ बच्चो, तो अगर आप देखेंगे, आपका जो need है, need जो आपका है, इसके अंदर you will be having 90 questions, 90 questions आपको exam में पूछे जाते हैं, और each question will be of 4 marks which is going to be 360, तो exam, need exam होती है 720 marks की, और 720 में जाती है तो बहुत important है कि देखे रहे हो, half syllabus, half journey है आपकी need की, यही से पूरी हो जाती है, तो यह बहुत जादा important subject है, that is your biology, ठीक है, आपके biology में 90 questions आपको मिलते हैं, ठीक है बच्चो, अच्छा, as far as need is concerned, need के अंदर you syllabus आता है, that is from 11th, ठीक, आपके 11th का syllabus भी आएगा, और आपके 12th syllabus भी आता है, 11th में you have 22 chapters, और यहां पर आपको total है, 16 chapters, right, 12 and 16 chapters, बच्चो, यह combine करके, यह दोनों combine करके, will be having 38 chapters, यह 38 chapters, around 500 pages, कि बुक होगी आपके दोनों मिला के, 500 pages की बुक होगी, देखेने में बड़ा डर लगता है, बहुत सारी चीज़े हैं, but trust me, दो साल तक बड़ी interesting way में चलेंगे हम लोग, और within a year हम लोग इस चीज़ को खतम भी कर लेंगे, बच्चो, ठीक है, एक साल में हम पुरा खतम करते हैं, बच्चो, मतलब यह सिर बोलने की बात नहीं, मैंने पहले भी यह चीज़ किया हुआ है, हमारे जो previous year के student रहे हमने ऐस जाम के लिए भी और उसके सारे concept, जो number of questions वो देखता है, हर एक सज्जे की बात करूँ, physics, chemistry, biology, सब में लाके, वो सब कुछ clear कर लेता है, अपना, तो need, we are the master of the need, I can tell you this thing, like आप आओगे तो हर चीज़ों को आप एदम अच्छी तरे से समझ सकते हो हमारे हाँ पर, ठीक है, म time wing ये में तोड़ा erase कर लेता हूँ, जरूरी है इसको erase करना, ठीक है, तो चलिए start करते हैं, बच्छों हम बात कर रहे है, study of animal types के, इस chapter के अंदर, total, three type के animals पढ़ना है, बच्छों अब आप नाम देखो, topic के ठीक है, study of animal type, बतलब animals के बारे में पढ़ना है, कि type of animal, ठीक है, होते दब बहुत सारे हैं, लेकिन इसमें सिर्फ हमें main three type के animals को deal करना है, one is cockroach, other one is frog, and one is earthworm, देखो, ये आपका cockroach, ये आपका frog, और ये आपका earthworm, इन तीनों से ही हमें deal करना है, बच्छों इसमें हम deal क्या करेंगे, मैं बताता हूँ, जरूर देखो, इसमें हम deal क्या करेंगे, जैसे, पहले बात करेंगे हम उनके body parts की, कि उनकी body में क्या-क्या होता है, उनकी body कितने कितने part में divide हुई है, head, thorax, abdomen, जो कुछ आने वाला है, उसके बात, उनका digestive system, जैसे हमारा होता है, mouth से लगके एनस तक पूरा जो elementary canal है, हम deal करेंगे उनका digestive system, फिर हम deal करेंगे उनका circulatory system, फिर हम deal करेंगे उनका circulatory system, फिर हम deal करेंगे उनका circulatory system, blood circulation, like body में किस तरह से blood circulate होता है, ठीक, अगला topic जो हम deal करेंगे यहां से, इनके अंदर, इनका respiratory system होगा, respiratory system, and last में आपको यही बिलेगा इनका reproductive system, reproduction कैसे करते हैं, यह सारे animals, reproductive system, ठीक है, तो बच्चों यही सारे topics हैं, जिनको हमें deal करना है, we'll deal this all thing, cockroach के अंदर भी, frog में भी, earthworm में भी, इस तरह से हम इनको deal करेंगे, और फिर हमारा एक चाप्टर यहां से complete होगा, trust me, अराम से, पेशन से पूरा वीडियो देखो, और पूरी चीदों को समझने की कोशिश करना, ठीक है, step by step जाएंगे, सब कुछ समझ में आएगा ठीक है, चलो बच्चो, अभी मैं स्टार्ट करता हूँ, cockroach से पहले, ठीक है, हमारा पहला topic है, वो है cockroach, अच्छा एक बात समझो, अभी आप यहां पर आ गये हो, तो एक बात आप समझके हो, कि जीतु सर, मतलब, जीतु सर के साथ में, मुझे लोग जीतु सर भी कहते बच्चो, तो जीतु सर के लेक्च्चर होगा, तो आपके एक चीज सुनने मिलेगी हमेशा, that is hashtag, हम hashtag की वाद उच्छो करते हैं, जरा देखो प्लीज, हमारा जो topic है अभी फिलाल के लिए, hashtag cockroach, आ जरा, please ध्यान दरा, बड़ा interesting है, बहुत interesting है, थेके बच्चो, जरा देखो, first हम बात करेंगे इनके सम क्याटरिस्टिक की बारे में, characteristics, कुछ basic बात हैं इनके बारे में, cockroach की characteristic, of cockroach, ठीक, characteristic की बात करते हैं, बच्चो, पहली बात करू, एक statement हम इनके बारे में कहते हैं, first statement, हम कहते हैं कि they are omnipresent cockroaches are omnipresent omnipresent तरह देखो में स्क्रीन पर लिखता हूं यहां पर they are omnipresent now सर ये omnipresent क्या होता है बच्चो omnipresent का इसका जो meaning होगा मैं यहाँ पर bracket में लिखूँ हर बार omnipresent का मतलब वो animal जो सब जगा मिलते हैं मतलब present everywhere everywhere मतलब देखो न तुमारे घर पर जमीन पर गूमता है और cockroach न उड़ता भी है तुमको दिखा हूँ में कैसे उड़ता है उड़ता भी है और water का surface उसके उबर भी चल पाता है ठीक है next बात हम जो cockroach के बारे मतलब करते हैं that is they are omnivores now omnivores अगर आपको याद आपने 10 तेंथ में बचलोग बढ़ा होगा एक होता है herbivores और एक होता है carnivores herbivores हो मतलब plants राइट जो अनिमल प्लांट खाते हैं वो होते हैं herbivores और जो अनिमल मीट खाते हैं वो होते हैं carnivores जैसे कि human होता है human दोन ज़स खा सकता है वो प्लांट में vegetable भी खाता है meat भी खाता है तो जो human है वो क्या हो गया ना तो वो herbivores है ना तो वो carnivores है वो क्या है वो omnivores है जो सब कुछ खा सकते हैं तो cockroach में हमारी तरह होते हैं वो भी क्या करते हैं इसमें निखोगे eat vegetable as well as meat असान एकदम बढ़िया next is देखो क्या omnivores, omnipresent one thing is इनके बात करें nature के बारे में they are nocturnal nocturnal in nature I hope आप लोग ने कभी तो भी इसके बारे में बच्छो सुना होगा कि nocturnal actually क्या होता है बच्छो नॉक्चर्ण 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 पता है जो एनिमिल्स या कोई भी बंदा जो भी लोग रात के ताइम एक्टिवीटी करते हैं maximum time क्या होता है हम humans wake up in the morning and we do our work throughout the day and then रात को हम जाके सू जाते हैं बट बहुत सारे एनिमल ऐसे होते हैं जो अपना काम रात हो करते हैं ऐसे कि मैंने बताया कि कॉक्रोच की पाट्टी चलती है रात के टाइम पर कहां पर आपके किचन में सही बात है तो वो एनिमल जो रात को प्रेजेंट होते हैं जो रात को अपना एक्टिविटी करते हैं देयार उनको हमें term देते हैं nocturnal अच्छो ठीक है तो nocturnal का मीनिंग है active during night time सही है clear हो रहा पूरा चीज़ है बहुत बढ़िया अच्छा एक चीज़ और सुनो दे आर कर्सोरियल इन नेचर नाव यह कर्सोरियल के अगर मैं बात करूँ कर्सोरियल क्या होता है पता है अच्छा लोग एक बात समझ देना आज कि आपने अपने लास्ट जो आपका चैप्टर रहा होगा 10 की बात करो तो आपने 10 में पढ़ा होगा एनिमल किंडम के बारे में पौरीफेरा, अकैनडामाटा, आर्थरपोडा यह था ना 10 में? यह बच्छो तो उसने भी आपने पढ़ा होगा हम यूमन्स आते हैं मेमल्स में मेमल्स मतलब दुनिया के सबसे जजादा सुपीरियर है उसमें लाइन भी आता है, उसमें यूमन भी आता है पट इस दुनिया में पूरे वर्ल्ड में we, humans are the most powerful अटिमल अब बोलो जिए सार हादी तो हमसे बड़ा होता है जिराफ तो बड़ा होता है लायन तो भूखा जाता है बच्चो हम लोग सुपीरियर हैं because of our brain बस समझो अब बोलोगे सर अभी तो कोक्रोज बड़ा था यहां पर कहांगे अच्छो मैं इसलिर आया मेरी बास में चो हम एनिमल्स हैं कोक्रोज भी एनिमल्स है तो एनिमल्स के दुनिया में we are the most powerful animal तो वैसे कोक्रोज भी है पट कोक्रोज कैसा बहुत चोटा एनिमल होता है अब बात लेकिन हमको क्या लगता है अरे मतलब भागतो रहे बाट इतना तेज नहीं भागता है क्यों क्यूक्क हम सुपीरियर है हमारे लिए दो बार जाएंग एफर कि हमार देदो मर जाएगा वो बास समझ में आरा बच्छो तो यह होता है कि उसके लेवल पे बहुत प्रेश तो यह कोक्रोज के बारे चार बाते हो गए एक लास स्टेक्मेंट और आएगी उसके बाद इनकी क्रेटरिस्टिक कम से कम खतम हो जाएगी बच्छो बास सुनुँ एक लाइन लिखता हूं इसको पढ़ाता हूं फिर आप लिख देता हूं फिर आपको सम्झाओंगा क्या है they can fly but rarely exhibit this property बच्छो कोक्रोज उड़ता है या उड़ सकता है बट और रेरली काम करता है कब परफॉर्म करेगा वह एक्टिविटी डिरिंग एमर्जनसी डिरिंग जब उसको डर लगता है जब उसके आप आटाक करो कि सम्झाओं वह वाल पे वॉक कर रहा तो दिरे दिरे ऐसे वह वह पर चड़ रहा था और आप उसको मार ने कोशिच इस प्रोपर्टी और आपने देखा होगा मुझा पूरी उमीद है कि आपने यहां वाज़रू घर में भी देखा होगा कैसे कॉप्रोच उड़ते दरूर है ठीक है तो यह कुछ बाते थी यह कुछ पॉइंट्स थे मैं चाहूँगा कि वीडियो आप पॉस करना इन पॉइ पॉडिपाट्स को को क्रोच की बॉडिपाट के बारे हम पढईगे लेकिंश स्क के बॉडिपाट्स यह कुछ फी यह कुछ पढ़ेंगे अब एक एक बात लिखोफ हम कि देखो बॉडड़ी ऑफो ankles को इडिवाईडेड इन तो थ्री सैग्मेट्स एक उनके पास होता है है एक होता है थोराक्स और एक होता है अब्डामन ठीक है इन पर आता हूं पहले मेरे पहले से डाइगरम को जरत देख लो फिर उसके बाद आके बात करेंगे बच्चों ठीक है जरत देखिए मैं कोशिश करता हूं एक बनाने के लिए कॉक्रोष कहीन है थोड़ा लगेगा यह कॉक्रोष की बहुत बोड़ी पार्ट बनेंगे यहां से यह हो गया और उसका है फेड़ पार्ट ठीक और यहां से ठीक है यहां तक बन गया अपना पार्ट और लास्ट में यह उनकी यहां से बनता है और यहां से उनकी विंग निकाल लेते हैं यहां से उनकी विंग बना लेते हैं यह कुछ विंग नहीं है वच्चों ठीक है ये विंग का पार्ट है सारा बच्छे तो ओके ये रोल्मुस्ट टन बच्छो लोग येस इस इस हो टोक्स कुछ ऐसे दिखे हैं ये लीफ नहीं है पत्ता नहीं है दिखे है दिमाग मुझा जाजा मत लगाना पत्ता नहीं बना है मैंने ये उनका विंग है चलिए खीक और थोड़ा सा कॉप्स दिखाते हैं इसको इसके इंडीना बाना दीजिए इनके पास लेग्स होते हैं बच्छो इनके पास लेग्स होते हैं इस तरह से इस तरह से इनके पास legs होते हैं और इनकी last के segments हैं यहाँ पर कुछ structure आपको मिलता है यह वाला इनकी naming करूँगा इसका नाम है NL style यह है NL सरका है यह इनका antenna यह उनकी eyes यह उनके legs यह उनकी wing ठीक यह कुछ body parts तर अच्छा हो यह basic है सरह देख लो I hope cockroach दीख रहा हो जरूर नहीं okay अब जो चीजे मैंने है mention की बच्छो के head thorax and abdomen पर इसकी बात करता हो यह क्या होता है मालनी जी कि this is the body of a cockroach right this part is head right यहाँ पर neck head and neck वाली बात आ गई कि नेका गया इसकी part humans में यहाँ होता है कि हमारा यह पूरा head is skull हम सुखे देए यह हमारा skull होता है this is our head फिर यहाँ के neck के बात पर जो नीच चला अपाट है this thing this is our thorax यह क्या होता है this is our thorax and यह हमारा abdomen this is our abdomen and इसके नीचे आपाट इस आर लेग है एन अपने हाथ में आपर होते हैं कॉक्रोज की बोडि में कुछ ऐसा ही है उनके भी head है thorax and abdomen है बट उनके legs हमारी तरह आगे extending हुए उनके legs इस तरह से बाजु में यहाँ पर thorax से बाहर निकले हुए अगर आप ध्यान दो head की बात बाद में करता हूं पर बात करो thorax की बच्छो थ्री सेग्मेंट्स में डिवाइड है थ्री सेग्मेंट्स एक सेग्मेंट्स यहां ने लिखेंगे हम thorax का जो body part में चलो it is divided into three segments वही पर आपके abdomen की बात करी जाए तो it is divided into ten segments यहां पर ऐसा होता है बच्छो थीक है तो thorax जो है नका तीन पार्ट में डिवाइड है लाइक हम बोले यह पुरा thorax part है तो one two and three डाइवा में दिखा हूं हम आपको जरा दूमेंट मेरा बेट करना and abdomen is tenth segment अब जरा दिखो अगर आप बोलो कि सरजी यह तो उसका head हो गया यह पार्ट यह उसके antenna हो गया तो बच्छो यह जो है ना one two and three उसके thorax हो गए इन remaining parts are the abdomen अब मैंने डाइगरा में बताने 10 बनाएं कि निवरा गिन लेते हैं में मिलती है ठीक है तो पेशन से अराम से बैड जाओ और चीजों को सुनते रहो बच्छो बात करी जाए कोकरोच के head की ना it is also divided into four more parts या और चार चीजों में होता है उसका head चार चीजों में या उसके head में हमें चार चीजों मिलती है जैसे हमारा head है we have the eyes, nose, mouth, ears मारे पास होता है तो वैसे उनके भी head में चार चीजों मिलती है उनकी बात करता हूं one is antenna, जो diagram में भी आपको दिखरा बच्छों आपर, one is antenna, one is compound eyes, eyes नहीं, compound eyes, ठीक, compound eyes, फिर बच्छों इनके अंदर आता है next topic, that is fenish tray, तुम बोलेगा है fenish tray, fenish tray में बनाया नहीं दिखाता है, fenish tray and उसके अलावा एक mouth होता है, तुम बोलेगा सर, mouth भी ठीक है, antenna compound eyes भी ठीक है, fenish tray क्या चीज है, कहां पर है यह दिखाए पहले, बच्छों अगर आप देखो तो cockroach की eyes है, यह दोनों eyes है, उसके अंदर की तरफ antennas है और antenna के भी अ antenna का function क्या कहा है, इनकी body के अंदर compound eyes क्या करती है, हर एक के बारे हम deal करेंगे, ठीक है, तो अब हमने बात की head के, head के अंदर पढ़ा antenna, compound eyes, fenish tray and mouth, अब बात करेंगे इनके antenna की, कि antenna क्या करता है, तो again वही, जीतु सर, hashtag, तो, hashtag, antenna, ठीक है, antenna की बात करूँ बच्छों, तो जो आपको वहाँ पर structure दिख रहा है, real life में वह ऐसा भी नहीं होता, अगर उसको तो जूम करोगे ना, तो कुछ ऐसा structure बनता है, यह cockroach का antenna होता है, इस तरह का, मतलब यह है ना, straight नहीं होगा, उसमें भी segments होती है, वह अलग पार्ट में divided वो भी होता है, जैसे उनकी body के अंदर thorax और abdominal segments था, वैसे उनके antenna के अंदर भी segments होते हैं, ठीक है, तो यह cockroach का antenna कुछ दिखता ऐसा है, और बच्चो इसका function लिखना चाहूँ, function काम क्या करता है, यह चीज, function की बात करूँ, तो इसमें आता है, पहला point की we, they are, no not they are, they have, they have tactile and olfactory बच्चो they have tactile and olfactory receptor अभी तुम बोलेगा सर tactile क्या होता है और olfactory बच्चो olfactory तो सुना होगा ना नहीं मैं रताता हूँ कोई बत नहीं tactile का simple meaning होता है touch touch yes touch करना simple touch yes और olfactory मतलब smell इसका मतलब cockroach अपने antenna के help से जब उसे कोई touch करता है तो वो sense कर पाता है with the help of antenna as well as वो उसे स्मेल भी करता है किस से antennas बस समझ मैं कि olfactory word एक नहीं आया है आपकी dictionary में खुद की book बना लो एक लिखते रो तो उसमें क्या आएगा olfactory मतलब smell कर पाता है तो cockroach बच्चो जो antenna it is divided into many segments बात पूरी clear है excellent चलो बच्चो अब आगे बढ़ते हैं हम ठीक है आगे बढ़े next topic see this is our done antenna is done now right now we'll talk about compound eyes बच्चो अगर बात करूं compound eyes काया तो सबसे पहले बता है कि compound word में ने क्यों use किया बच्चो compound eyes right now why compound बच्चो होता क्या है humans है हम humans है हमारा कैसा है यह हमारी eyes है हमारी eyes single single होती है तो इनका कुछ अलग case है जरा देखो ना अगर मैं एक try करूं बनाने का तो यह समझो कि यह वाले उनकी eyes है बच्चो ठीक है तो इनकी eyes में बच्चो इस तरह से कुछ segments होते है ऐसे ऐसे उनकी eyes आते है इस तरह से बनेगा ठीक है यह रफ तरीक है समझाने के आपको कुछ देखता है से आपको इसमें ऐसा होता है तो यह चोटे चोटे boxes square boxes type कुछ बन रहे न बच्चो यह यह उनकी एक single eyes है हां मैं क्या बोला हूँ यह उनकी single eyes है कौन सी चीज़ यह बना यह जो boxes बने ना this is their single eyes इसको एक नाम भी दिया रहता है that it is ometidium इनका नाम होता है ometidium क्या होता है ometidium और बच्चो ometidium एक cockroach की eyes में करीब करीब 2000 होते हैं कितने होते हैं 2000 2000 ometidium होते हैं और मेरे जो diagram है इसके basis पर आपको लग रहा हो कि स्क्वेर का होता है बच्चो नीड में कई बर पूछा किया है चीज किस शेप का होता है तो आपको बोलना है it is of hexagonal shape hexagonal shape मैं वैसा बनाने के सोच आ था बट अगेन वही की बहुत टाइम लगता है इसलिए मैंने सिर्फ आपको बना जए जो यह होगा basically यह कुछ ऐसा दिखेगा like hexagonal shape का कुछ यहां पर बनेगा not a square box एक पार्ट इसनोंने सोच ओमेटीडियम और कॉकरोष के पूरी वन आइस के अंदर पूरे आइस के अंदर छोटे-छोटे ओमेटीडियम है वो कितने हैं 2000 होते हैं और hexagonal in shape अच्छा वो बात तो हो गए अपनी अच्छा बचो उसके अलाबार तो compound is इसले बोला गया कि जो यह एक ओमेटीडियम है it act as a one eye ऐसा simple सा language में लिख सकते हो as one eye one eye तो ऐसे 2000 eyes है ना इसले बोलाता है compound बहुत सारा compound eyes पास समझ में आगई पूरी तरह से बहुत बढ़िया बच्चो एक्सलेंट यार अच्छा कुछ function बात करो compound eyes का ना compound eyes का function की बात करो तो आप बोल चकते हो आइस हो तो क्या करेगा किसी के बाद आइस है कुछने क्या होगा देखिंगे लेकिन देखने में कुछ special है इंके आपस तरह देखो देख बलर एंड मॉसक विजिन नाओ एक कुछ नया वड़ा किया मॉसक वहले बलर तो समझने आता है बच्चो एक बात को ज़रा समझा कॉक्रोच कव एक्टिवीटी करता है डिरिल नाइट टैंग क्या वड़ दिया था हमने नॉक्चर्नल तो कॉक्रोच इस नॉक्चर्नल तो होते हैं हमालने में अपने को तो नॉक्चर्नल बच्चो लोग अभी मैं बताओ इस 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 में जाएगा आइसा नहीं होता कि अश में से कुछ रहे नहीं आती शाए्स यह वाली जो रिट्फलेक्शी वीट्थि वं कॉक्रोच के टाइंप नॉक्ष नल एयक्क विद्धीड थो तो राट के टाइम पर लाइट से लाइट से कुछ लेंदें खास नहीं होता जादा उनको मतलब विजन देखने की बात करो एस फार एस विजन इस कंसर्ण उनको लाइट की जरूत नहीं पड़ती है तो उनको देखता जरू है बड़र दिखता है तो यहां से बात ब्लर वाली क्लेर हो गई अभी तुम बूलो लाइट इस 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 वाट दो मोसाक इस ऐसा कुछ मोसाक जिन दिखता है क्या होता है नॉर्मली चीजों को मिला मिला के जो फ्रेम बनता है अभी हम क्या करेंगे है कहीं पर घर पर कबड के ऊपर हमने कहाखे है एक कुछ अस्टोन लिया वह फेग दिया उसके उपर तो तो था जो सकते हैं तो मिरॉर था वो बहुत अलरा फोड़न फट पार्ट प्रीड़ेस क्या हो गया थो घ्या करेंगे कुछ वालों बनता है measurement इस तरका विजन होता है कि कुछ मिला के दिखता है exactly इस तरका यह वाला हां तो इसको हम बोलता है मौसक विजन बच्चों क्या बोलते हैं मौसक विजन दिखाई दिखाई दियता है आपको एचीज क्लियर होगी होगी excellent अब अगला वर्ड इस आवर फैनिश्ट्रे तुम बोलो के सर्जी यह फैनिश्ट्रे का क्या काम फैनिश्ट्रे तो बहुत अलग था कुछ तो समझ में ही नहीं आया बच्चों फैनिश्ट्रे का एक बहुत ही मस्त फंक्शन है इस में प सेंसिंग दे लाइट एक क्योशन के बढ़ आंसर दो तुम रात को घर में से किसी कायम से उड़ गया है जाके कितने की जब लाइट ओन करते हो तो देखते हैं कोक्रोच पाटे कर रहे होते हैं और जैसे तुमने लाइट ओन किया हो सब कुछ उसे भाग मतलब क्या कि तुम कर सकते हैं अगर बो लोग लाइट सेंस कर सकते हैं मतलब कुछ तुम की बॉड़ि में होगा ना येस बच्चो तो उनके हम यूमन के पास आईज होती हैं लाइट सेंस करने के लिए कोक्रोच जेफ फैनिश्ट्रे और बात कर रहेद च्छ प्रश पनिश्ट्रे को बच्छ यहाँ इसा अन्धर फेनिभेन आप यहाँ पर, उसके just अन्दर आन्तीना् भार निकलता है, और आन्तीना के भी अंदर के ररफ अन्दर आन था डी फेनिश ट्रे kies आप देख पा रहे हो यहां पर मैंने बनाया हुआ है उनकी आइस अंदर गये तो मिला एंटीना उसके भी अंदर भी हाव फैनिस्ट्रे तो अच्छो कोक्रोच के अंदर फैनिस्ट्र क्या करता है वो लाइट सेंस करने में उनकी हेल्प करता है आपको यह बात समझ में आई होगी राइट नाव वन आप इसको लिख लो चीजों को फिर में रेस करता हूँ ठीक है ओके तो बच्छो लिख लिया राइट चलो अब बात करता हूँ माउथ पार अब दी कॉक्रोच की तो जरा बच्छो जरा देखो पहले मैं हाँ पर दिखा करना खुशेच करते हूँ कि एक्ज democr honest के माउथ कैंदर भी और अलग से चार चीज़े होती है एक लैबर में एक लेभिम एक मेंडीबल और एक मैजलीग बच्छो ये चार चीजे के कि मंध के अंदर होती है समझाता हूं है कि झीज को दिर हम C LABUM여 गता है इनका It is अपर लीप लीप लीक यह वाले इनका Нे अपर लिपने इसपाट टिशिते लेवर लैबरं लीबियम की बाद करूँ इपने अ लोवर लिप, आग करो मेंडिबल की, मेंडिबल इस ए ट्रू जॉब और मैक्सिले इस ए फॉल्स जॉब, बच्चों ये चार चीजे लिखें मैंने, लेबरम, लेबियम, मेंडिबल, मैक्सिले, और उनके अपने एक एक और नाम लिखें गए हैं, लेबरम इस देर अपर लेबियम इस देर लोवर, मेंडिबल उनका true jaw हता है, true or false में अपने एक और समिझाओंगा मैं आपको थोड़ी देर के अदर अभी अभी, ठीक है अब एक काम करते हैं, एक और देखनी कोशिच करते हैं, रियल लाइफ में, इमेजिन करो, लिप, अपर लिप, बच्चों ए अधिक है dorsal body, क्या होगा यह, dorsal body, and this is our ventral body, इसको यहाद नहीं रहेगा, नोल नोस देखो, it's a V-shape, ऐसा कुछ आता है, V-shape, तो एक नोस आगे, V दिखते है, this is our ventral, and this is our dorsal side, okay, अब मेरी बास सुने, कोखरो जब चलता है, तो उसका ventral side, this part, समझे हम humans है, हम चलते ह अब कोखरोच चलते है, उसका face is नीचे, this part is on up, तो उसका mouth होता है, वो नीचे की तरह जालता है, ऐसे, यह पार्ट नीचे होगा, बस समझे है, अब क्या होता बच्छो, कोखरोच का अपर लिप होता है, this is, this is labrum, बच्छो, labrum flat होता है, इतनी बड़ा, labrum ऐसे होगा, और उनका lower limb, labrum, labrum, इस तरह उनका face होता है, अब जब कोखरोच वाक करेगा, जब कहीं चलेगा, तो उसका कुछ फूड मिलके है, मानगेजी के फूड है, तो क्या करेगा वो, labrum और labrum के help से उस फूड को अंदर ले लेगा, now the thing is, कि labrum और labrum के help से फूड अंदर आचुका है अब अगर वो मुख खोलेगा, तो food will go out, तो क्या करता है, labrum and labrum इसके मूँ में आगे है, इस तरह से, with the help of labrum and labrum, what is labrum, upper lip, labrum, lower, upper, lower, labrum, labrum, upper lip, lower lip, अख लियर है, perfect, अब क्या करता है, फूड तो आ क्या हो, food क्या क्या था, next is mandible, कोखोष चा करता है, इसके यहां पर mandible ह इसे हैं, फूट को ख्रश करें, हम गया करते हैं हुँमन्स चू करते हैं इक रफ उसे में गाल फूट को ख्रश करते हैं उसे तरह कर रहा है है वह त्रूली कर वह तुम बोलेगा से मैंगजिला क्या रहा है? बच्चो फूट सेंटर में था मेंडीबल उसको क्रश्ट कर रहा था लेबरम क्या यह मेंडीबल मेंडीबल के पीछे यह बाई साब कोई और नहीं है मेंडीबल आगे पीछे मेंडीबल फूट सेंटर में था मेंडीबल क्रश्ट कर रहा है मेंडीबल क्रश्ट कर रहा है में पूड को ग्रश्ड करने में एक्चलि कोनर कर रहा है mendible क्योंके mendible चाहिरा है असना नाम दिया true job maxillates सरफ help की किस चीज में food को ग्रश्ड करने में को जोग होग गया कौन सा false वाय false क्योंके लगओ पार्टिसेपट नहीं कर रहा है यह तुमको समझा बच्चों कम आपको यह सारी चीज़े क्लियर हो गई होगे इस वेर आवर हेड इस डन कोकरोज का हेड पार्ट यहां पर खतम होता है तो यह था हमारा हेड पार्ट बच्चों अब क्या करेंगे हम लोग थोरेस दिल करेंगे इसके बाद लेकिन तब तक आप इन चीज़ों को लिख लो फुरे चीज़ों को बना लो सिर्फ मैं वह कोक्रोज ओला पार्ट इरेज नहीं करूंगा बाकि मॉस्ले में सब कुछ यहां पर इरेस कर दूंगा सारी चीज़ों को नोट कर लो फिर बाद में मिलका है ठीक है वीडियो पॉस करके नोट कर लो ठीक है बच्चों तो कर लिया बढ़िया चलिए अब थोरेक्स टार्ट करते हैं बच्चो लोग थोरेक्स इज डिवाइड इंटो थी पर्स ते कमने खाता राइट एडिवाडे इंटो थी सेग्मेंट्स थी पर्ट गो लिए हमने देखा भी दाकी एं तो अट्री पर्स में और इनके त्यों के अप्र आपका नाम बच्चों नाम है प्रो थोरेक्स, मीजो थोरेक्स, मेटाथोरेक्स तीन नाद प्रो मीजो मेटा अगर हम समझे लिजगे पार्ट अप्ट वी कॉकप रोज तो इस दिवाइए इंट फॉर्स पार्ट प्रो थोरेक्स मीजो मेटा तक पूरी क्लियर है बढ़िया अब समझते कि इसमें हमें मिलता क्या क्या अचले अच्छो चाहिए वो प्रो थोरेक्स हो मीजो या मेटा तीनों में से वो भी पार्ट हो इसमें यह गेट कि वन पर ओफ लेक्स मतलब वट इस वन पैर टू लेक्स सेम चीज यहां भी आएगी और यहां भी आएगी यह अंदर देखना अगर यह तीन हो उनके thorax है, first, second and third, तो जो प्रो पार्ट, जो प्रो में से, left side से and right side से, one pair of, एक leg इदर से, एक leg इदर से, that is, one pair of legs निकलता है, प्रो में से, मतलब, if this is the left, right, same thing with the mesothorax and same with the metathorax, तो total क्या होगे, कितने pair of legs होगे उनके पास, three pairs, मतलब six in the number, clear हो गई, perfect, बच्चो, as far as pro meso, sorry, as far as pro thorax is concerned, उसमें सिर्फ one pair of leg होते है, that's it, और कुछ नहीं आपको मिलेगा नहीं, but, अगर आप बात करो, meso और मेठा की ना, तो apart from one pair of leg, they have, one pair of wing, इदर भी होगा, one pair of, one pair of hind wing, अच्चो, आपको सर्फ wing नहीं आएगा, four wing नहीं आएगा, one pair of four wing, one pair of hind wing होता है, बच्चो, इजो four wing है ना, इसको एक और नाम दिया आता है, हम कहते है, it is a false wing, साथ में hind wing की बात करूँ, तो it is a true wing, तुम कहोगे sir, wing में भी false और true, बच्चो समझाता हूँ, देखो, जो four wing है, वो कहा से निकली, मीजो में से, अच्च, एक बात और समझो, अगर माल लो, कि यह प्रो था पहला वाला, तो इसके लेफ्ट और राइट से लेग्स निकल गए थे, सेम चीज मीजो की बात करूँ, यह मीजो, second वाला हो गया, like pro done था, मीजो की बात करूँ, तो मीजो में से भी left and right से legs निकल गए, जो हमने आपर डिल कर लिया था, but apart from that, अगर यह मीजो वाला है, जो बीच वाला है, second वाला पार्ट, उसके legs क्या राव चलो, यह क्या है उसक असल साइड में से wings निकलती है, मैं यहां पर बनाता हूँ अलग से, आपको तक की समझने को असान होगा, यह उनका, मांग लीजी की यह हो गया उनका prothorax, this is their meso and meta, ठीक, इसमें हो गया, अभी हमने कर पड़ा, यहां से legs निकले, यहां से legs निकल गया, सभी common था, देख ल यह गया, यह बीच हो गया, यह तो मीजू, मीजू मैं से, इस तरह से left and right इस तरह से wings होती है, इस तरह से wings निकले होती है, किस में से? मीजू मीस से, क्योंकि यह उपर है और पहले आ रही है, इसको बोलते है, 4W, क्या हो तो हमने इसको, 4W, और यह आपका जो metathorax है, इसमे यह ईजाया कहा दो कि दूपर norm धाल कि तारह से और सिसक्राइगे अब सोनो, एक बात वालो, जो four wing है ना बच्चो, four wing, ये hard होता है, क्या होता है, hard, like what ये होता है, hard and opaque, opaque क्या, opaque मतलब, hard नमे में आता है, what is opaque, बच्चो, opaque मतलब, जिसमें से हमें, like transparent जो चीज ना हो, जिसमें हमें आस पास कर दिखे है ना, मतलब, यहां सो मातना दिखे है, समझना है, तो इनका जो wing है, four wing, that is hard, plus opaque, बात करूँ है, hind wing, जो नीच वाली wing है, this is delicate, not hard, this is delicate and transparent, अब बोलोगे, ठीक है sir, आपने बोला four wing मान लिया, आपने बोला hind wing, भी मान लिया, आपने का कि four wing उपर होता है, hind wing नीचे होता है, मतलब, कुछ ऐसे है, तो भी मान लिया, अभी यह hard और opaque से क्या, बच्चों, अब बहुत important तरह धाम देना, ठीक है, यह wing, ऐसे थी, four wing, sorry, hind wing यह लो, hind wing नीचे थी, जो delicate वाली है, जो transparent भी है, वो नीचे, यह चीज़ ऐसे उपर है, असान है, अब, जब कौकरोच को उड़ना होता है, जब उसको fly करना होता है, बच्चों, समझो नहीं, मैं इसी चीज़ को वाहर लग्या रहूं, यहाँ ले हिंड विंग नीचे रहेंगी, हाड विंग, जो four wing या hard अली विंग है, वो उपर, अब, जब कौकरोच को fly करना होता है, तो कौकरोच अपनी four wing को उपर कर लेता है, और वो hind wing के help से fly करता है, क्या बोला, four wing उपर आपके, hind wing के help से fly करता है, बास समझ रहे हो, ओके, तुम जब वो hind wing के help से उड़ना था, तो four wing चाहिए कि, exactly, ये question मेरा भी था बच्छो, बट इसका आंतर समझो, कौकरोच क्या होता है, वो चोटे-चोटे holes में, कबड के पीछे, कीचन के, चोटे-चोटे holes में जले आता है, तो अगर आपने notice क्या हो, जो उसका true wing है, जो real wing है, ज ऐसे चीज़, जब वो कौकरोच holds, अगरा में जाएगा, ये कबड के पीचे जाएगा, तो उसके wing को damage हो सकता है, अब उसमें क्या होगा हमने, hard wing रख ले उपर, क्या खरेगा, protection देगा, क्यों, वो तो hard एक दम, क्या है वो, इस दम hard है, कौकरोच का four wing is hard, तो उसके help सेगा it is help, it help in protection, और जो hind wing है, ये करता है, it help in flame, एकदम easy है, पक्का, बच्च देख लो, I think बहुत असान हो इस चीज़ है, पक्का ना, perfect बच्चो लो, प्लीज, प्लीज इन चीज़ों को कौपी कर लो, अभी हम डील करेंगे, आज के डेमोकरा सेशन का abdomen, last topic, वो बात में बात कर अब हम आज के सेशन का last part deal करते है, that is our abdomen, बच्चो अगर मैं abdomen की बात करूँ, तो आपने देखा हो कि सर ने पहली डील किया था कि 1, 2, 3 करके total 10 segments थी, right, 10 segments था अनके abdomen के अंदर, ओके बच्चा लो, so पहली बात लिखेंगे, वो सिंपल है, compared to head और thorax में इतना कुछ डील किया न, इसमें बहुत काम ज़ेदे पड़नी है, इसमें का पड़ोगे, it is divided into 10 segments, पहली बात हो यह कि 10 segments में बटा हुआ है, 10 parts में बटा हुआ है, okay, 10 segments में से, इसके बारे में एक statement लिखते हैं, Each segment has four sides, तुम बोलों कि four sides? बच्चो, मालो, यह जो है, this is one segment, कोई भी एक segment आमने ले लिया, सम्झों कि यह कॉकरोश का 10 segments है, मैंने एक segment को सब भार निकाला, आपके समय लागता, बच्चो, यह पुरा यह 10 segment है, इसका जो back side होगा, और जो ventral side जो आगे आला part, this is sternum, बस महीं लागई, तो dorsal, tergum, आगे sternum, और जो lateral side है जो दो, मैंने कहा था 4 sides, राइट, मैंने कहा 4 sides, तो एक आगे, एक back side, और जो दो होती lateral side, तो दोनों के नाम तो common आईगे हैं, आपके बिसिकली नाम कीन पढ़ने हैं, ventral, sternum, dorsal, tergum, और जो lateral होता है, pleuron, क्या बोलते हम इसको, pleuron, ओके, ठीक हैं, तो आप लिखिए इसको, बच्चो, मैं इसको 3 पार्ट में लिख देता हूँ, one is dorsal side, one is ventral, और ये दो side, that is lateral, ठीक, तो dorsal, ventral and lateral, बच्चों, dorsal का मैंने क्या नाम बता है ताब लोगो, sir, dorsal का नाम था, भूल गया सरम लोग, येस बच्चो, मैं लिखना आपे, येस तर्गम, T-E-R-G-U-M, तर्गम, ventral part is sternum, and lateral part is pleuron, बच्चों, जो pleuron आपे, ये वाला है, ये भी बहुत डेलिकेट होता है, बहुत डेलिकेट होता है, अभी दुम दुरा गेको पहले बाद मात करते हैं, क्या लिखाम ने, सर जी, डॉर्सल साइड, टर्गम, वेंटरल साइड, स्टर्नम, लेटरल साइड is pleuron, पक्का क्लियर होगी बात है, बहुत बढ़िया, अच्छा, एक चीज और है, दो स्टेटमेंट्स और आएंगी, बच्चों, जरा समझना, अब बात करूंगा, उस ट्रॉक्चर की जो अगरा में भी दिया गया है, इस स्ट्रॉक्चर, इस अबर एनल स्टाइल की बात करता हूं, बच्चों, एनल स्टाइल की बात करूं, एनल स्टाइल इस प्रेजेंट इन नाइन इन सेगमेंट औफ of male cockroach, यह important है, male cockroach? सर, आपका मतलब है कि वो female में नहीं होता हूं, येस बच्चों, female में नहीं होता, male का जो 10 सेगमेंट इन उसमें 9th सेगमेंट के अंदर, 9th सेगमेंट के अंदर देवा स्ट्रॉक्चर, जो कि female में नहीं होता, बस समझ में आई क्या? एक और चीज, जो 10th में था, that is, अपना annal सरका है, यह हो गया, annal सरका है, यह male female दोनों मिलता है, ठीक है? मैं इसके लिख दूँ अगर, मैं लिखता हूं है, बच्चों, presently both, that is, अपना annal सरकाई जो है, बच्चों, क्या करें, इसका कुछ function होगा, इसका function है, help in, help in, sensing sound, बच्चो, sound ear करने में, उसको जो सुन पाता है, वो because of annal सरकाई होता है, तो यह male female दोनों मिलता है, और जो अनल स्टाइल था, वो सिर्फ और सिर्फ male cockroach मिलता है, बिसिकली male दिफ्रेंशेट करने का आपको एक क्राटरिस्टिक पता चल गई, कि अनल स्टाइल की presence होगी, तो वो एक male cockroach होगा, और अगर नहीं होगी तो एक female cockroach होगा, ठीक है बच्चों, आज जो आज जो आज चाप्टर डील किया जो जो फॉल अबाउट इड्ट, थॉर कि अब्डोमन, अब इनकी जो फिसिकल पार्ट जो बाहर का सारा बड़ी का पार्ट वो लिल कले, जो आना पच्चलों, और नीक्ष्ट टाइंगे, हम अंधर गूसेंगे, अन्दर गूसे सब्सक्राइब करने के लिए काफी कुछ काम आता है और 11-12 पढ़ने के बाद आपको आगे लाइफ के अंदर भी इसका बहुत बहुत काम आएंगे ठीके बच्छों तो यह था हमारा पहला लेक्चर स्टडी ऑफ अनिमेल टाइप्स का और नेक्स टाइम मैं मैं आपको मिलूंगा यही चप्रेट डिल करते हुए उसके डाइजर सुस्टम से स्टार्ट करेंगे तो आज के लिए बच्छों लोग बाई बाई एंड टेक कैर घर पे रहो पढ़ाई करते रहो ठीक है